सो हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी? मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप एंड स्वागत करता हूं Pradeep Giri update पे। सो गाइस, कुछ बच्चे मुझसे ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं, क्या सर इस साल के बोर्ड एग्जाम में सभी बच्चे पास होंगे? सो गाइस, मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि इस बार ऑफलाइन एग्जाम करवाया गया है और ऑफलाइन एग्जाम करवाया गया तो ऑफलाइन एग्जाम के जो रूल्स होते हैं उन सभी को फॉलो किया जाता है। चलो फिर भी मैं कुछ बातें आपको एक्सप्लेन करता हूं। देखो, आप सभी को पता है कि 12th वालों के लिए, 10th वालों के लिए कंबाइंड रूल है और कंबाइंड रूल में क्या कैसे होता है मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है। आप अगर सर्च करो Giri tutorial combined rule, sorry Pradeep Giri update combined rule, तो आपको मिल जाएगा। 10th और 12th दोनों के लिए मैंने बनाया। तो कंबाइंड रूल भी है आपके पास, 10th वालों के पास बेस्ट ऑफ 5 है। इसके बाद गाइस इंटरनल मार्क्स की अगर मैं बात करूं तो बहुत कम, रेयरली ऐसा चांस होगा कि स्कूल या कॉलेज इंटरनल मार्क्स नहीं, क्योंकि देखो 20 में से एटलीस्ट 7 मार्क्स आपको चाहिए पास होने के लिए इंटरनल में। ओके, 27 मार्क्स मिलना चाहिए। बट गाइस ऐसा पॉसिबल होने का बहुत कम चांस है कि आपको इंटरनल मार्क्स ना मिला हो। सभी स्कूल चाहते हैं, सभी कॉलेजेस चाहते हैं कि उनके बच्चों का उनका रिजल्ट बहुत अच्छा हो, उनके स्कूल उनके कॉलेजेस का रिजल्ट बहुत अच्छा हो, तो इंटरनल मार्क्स बहुत अच्छा मिला होगा। भले आपने कितनी भी कलाकारी की होगी फिर भी अच्छा मार्क्स मिला होगा। हाँ, अगर आप पेपर ही देने नहीं गए, आपने पेपर में कुछ लिखा, आपने इंटरनल जो आपका प्रैक्टिकल चल रहा था उसमें आपने कुछ लिखा ही नहीं, कुछ किया ही नहीं, तो वो कुछ चांस बन सकता है। बट जहां तक पूरी तरह से फिक्स है कि कोई स्कूल या कोई कॉलेज इंटरनल में इतना भी मार्क्स कम करने वाला नहीं है, करेगा तो 1 2 ज्यादा 3 मार्क्स। ओके, अब बात करते हैं रिटर्न एग्जाम। रिटर्न एग्जाम आपका बहुत खराब गया है, बट खराब बहुत गया फिर भी कुछ तो आपने लिखा होगा, एमसीक्यूज लिखा होगा या कुछ लिखा होगा, तो एमसीक्यूज और इंटरनल मार्क्स मिला के आप पास होने की क्राइटेरिया में जा सकते हो, क्योंकि कंबाइंड रूल भी है। कंबाइंड रूल 10th और 12th दोनों के लिए। हाँ, अगर आपने रिटर्न एग्जाम में कुछ लिखा ही नहीं है, रिटर्न एग्जाम में मान लो आपने कुछ लिखा ही नहीं है, तो भाई कहां से होगा, कुछ भी नहीं हो पाएगा फिर। ओके, तो पास होने के लिए आप सभी को पता है कि जो मेन क्राइटेरिया होता है वो 100 में से 35 मार्क्स चाहिए रहता है। बट अगर 35 मार्क्स आपका नहीं हो पा रहा है फिर उसको कलेक्ट किया जाता है कंबाइंड रूल से। सो गाइस, ये सभी चीजें देखी जाएगी और मैं बता रहा हूं इस बार का पेपर चेकिंग इतना ज्यादा टफ नहीं होने वाला जैसे पहले होने वाला, पहले होता था, क्योंकि इसका भी रीजन मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, इसके बारे में मैंने डिटेल में वीडियो बनाई, इवन कंपेयर करके भी मैंने बताया हुआ है। तो इस बार का पेपर चेकिंग उतना ज्यादा टफ नहीं होगा। तो कुल मिला के हाँ, अगर आपने कुछ भी देखो, रूल्स तो सभी रूल्स को फॉलो किया जाएगा, बट कुछ चीजों में ढील दिया जाएगा कि कुछ चीजें छोटे मोटे मिस्टेक है तो उनको नजरअंदाज किया जा सकता है। तो गाइस, जहां तक पास होने का है तो मैंने बताया अगर इन सभी क्राइटेरिया में आप फिट बैठते हो तो पास हो जाओगे, बट ऐसा भरके नहीं बोला जा सकता है कि सभी बच्चों को पास किया जाएगा। हो सकता है कुछ बच्चों ने इन सभी किसी क्राइटेरिया में फिट नहीं बैठ रहे हो, वो कुछ नहीं किए, कुछ लिखे ही नहीं, एकदम छोड़ दिए हैं, तो इस तरह से उनको पास नहीं किया जाएगा। बट अगर आप इसमें से किसी भी क्राइटेरिया में फिट बैठते हो तो आप जरूर पास होगे। Thank you so much guys. और आपके दिमाग में और कोई भी क्वेश्चन चल रहा तो कॉमेंट में लिख के मुझसे पूछ सकते हो। जय हिंद दोस्तों।